नमस्कार, आदाब, मेरा नाम है देवांशु अलावत और आप देख रहे हैं life is awesome YouTube channel. ये बोर्ड है सामने जिसमें लिखा हुआ है mariam tomb, इस दिशा की तरफ जो एरो इंडिकेट कर रही है। तो इस रोड पे हम थोड़ा सा चलते हैं, महज 100 मीटर आगे चलते हैं तो जो एक मॉन्यूमेंट आएगा वो आपके सामने है। 100 मीटर आने के बाद हम यहाँ पहुँचते हैं। वो मैंने मेरी गाड़ी जो है पार्क कर दी। यहाँ पे टू व्हीलर फोर व्हीलर की सफिशिएंट कार पार्किंग है। ये जो है यहाँ पे आप स्कैन करके टिकट लेंगे। हम आए हुए हैं mariam tomb जो कि Agra में है, तो ये सामने आप देख पा रहे हैं। तो ऑनलाइन इसकी टिकट पड़ेगी ट्वेंटी रुपीज़ पर हेड। हम दो लोग हैं तो बीस दुए चालीस रुपये मैंने पे करके ऑनलाइन आपको पे करना पड़ेगा, जिसके लिए आपके पास इंटरनेट होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस या कुछ भी आईडी प्रूफ होना चाहिए। आईडी प्रूफ मांगते हैं वो। तो जब आप ये टिकट पे करते हैं यहाँ पे आपको फिर फ़ोन नंबर एंट्री करानी पड़ती है और आप यहाँ पे आगे घूमने के लिए आ सकते हैं। ये जो है basically tomb of Mariam uz Zamani, जो कि एक रानी थी मुग़ल बादशाह Akbar की। ये सिकंदरा एरिया जो है बेसिकली Agra में वहाँ पे स्थित है। ये जो है उनकी, उनके जो बेटे हैं Jahangir ने बनाया था 1623 से लेके 1627 में। शायद आप लोगों को पता होगा कि mariam uz zamani जो है बेसिकली एक राजपूत प्रिंसेस थी जिनका असल नाम था हरखा बाई, या जिसे हम jodha bai भी कहते हैं, हरखा बाई कह लीजिए या jodha bai कह लीजिए आप, जो कि सबसे बड़ी बेटी थी राजा बरमल जो कि आमेर के थे। 1562 में उनका निकाह हुआ Akbar के साथ और उसके बाद उनको एक पुत्र का जन्म हुआ जिनका नाम था Jahangir, जिसकी वजह से उनको ये टाइटल दिया गया, ये खिताब दिया गया mariam uz Zamani. इनका जो है इंतकाल होता है Agra में 1623 में और 1623 से 1627 चार वर्षों में इनका टूम्ब इनके जो सुपुत्र हैं Jahangir साहब वो बनाते हैं यहाँ पे Agra में। इनके टूम, इनके मकबरे के करीब में ही Akbar का मकबरा है, मतलब जो उनके हस्बैंड थे उनका मकबरा भी यहाँ से महज़ एक डेढ़ किलोमीटर पे है। नेक्स्ट स्पॉट हम वहीं जाएंगे, वीडियो शूट करेंगे और आपके सामने लाएंगे। अब ये देखें आप, ये मॉन्यूमेंट के अंदर ये अंडरग्राउंड है। हम यहाँ अंदर की तरफ चलते हैं। जो मकबरा है एक्चुअल, जो टूम्ब है वो यहाँ है। ये थोड़ा सा अंधेरा सा है बट चलिए करीब ही है, बहुत ज़्यादा अंदर नहीं है। तो ये जो कब्र आप देख पा रहे हैं मेरे सामने, ये है बेसिकली वो कब्र। ये देखें आप, ये है वो टूम जिसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं। तो ये अभी मैं बाहर आ चुका हूँ। यहाँ महज़ दस मिनट पंद्रह मिनट में आप देख लेंगे इसको पूरा। बाकी जो है आर्किटेक्चर इसका अच्छा है, सुंदर जगह है, देख सकते हैं आप। स्क्वायर टूम्ब है बेसिकली टोटली, और ये एक गार्डन के बीचों बीच है, इसे मुग़ल गार्डन नाम दिया गया है। और इसकी खासियत यह है कि फ्रंट साइड से और एंड साइड से, जहाँ से हमने एंट्री की थी और यहाँ से, ये बिल्कुल सेम है, आइडेंटिकल है दिखने में। तो आप यहाँ पे जब Agra में आते हैं, सिकंदरा में जब आप आएंगे तो Akbar का जो टूम है वो तो आप देखेंगे ही, साथ में आप ये टूम भी देख सकते हैं। और उसी के साइड में एक बहुत फेमस मशहूर गुरुद्वारा है, वो भी आप देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको दिलचस्प लगा होगा। शुक्रिया।